कुछ दिनों पहले मेरे लैब में एक सज्जन ने फ़ोन किया और उन्होंने हमें कहा कि हमारी ही report उनके पास है और वो कंफर्म करना चाहते हैं कि क्या ये report जेन्युइन है। जब हमने उनके report को मंगवाया व्हाट्सएप के थ्रू और हमने जांच किया तो पाया कि उनके पास जो report पहुंचा हुआ है उसमें छेड़खानी किया गया है। जो ओरिजिनल report है वो आपके स्क्रीन के सामने है, जिसमें लिखा हुआ है रॉक क्रिस्टल क्वार्ट्ज हार्डनेस 7, और उनके पास जो report पहुंचा हुआ है उसमें लिखा है रॉक क्रिस्टल Diamond हार्डनेस 10। इस तरह की प्रैक्टिस बाजार में बहुत ही कॉमन है, बहुत ही नॉर्मल है। ये सज्जन सजग थे, इसलिए उन्होंने हमसे कांटेक्ट किया और अपने उस report को वेरीफाई कराया। बहुत सारे कंज्यूमर्स को ये पता ही नहीं होता है कि उनको अपने stone को या report को वेरीफाई भी कराना होता है। वो सिर्फ report के भरोसे में जो कागज़ उनको ज्वेलर से मिला है या सप्लायर से मिला है वो सिर्फ उस कागज़ के भरोसे में रहते हैं और नुकसान खाते हैं। आज का वीडियो है कि कैसे आप समझेंगे कि आपके पास एक नकली report है या नहीं है। नकली reports तीन तरीके से इश्यू होते हैं या नकली report का धंधा तीन तरीके से चलता है। पहला तरीका है कि report पूरा पूरी फेक है, मतलब किसी लैब का अता पता ही नहीं है। उस report के पीछे ना ही आपको कोई एड्रेस मिलेगा, ना ही कोई फ़ोन नंबर मिलेगा, ना ही कोई यूआरएल मिलेगा। अगर उस report में कोई फ़ोन नंबर मेंशन भी है तो हो सकता है फ़ोन नंबर कोई पिक ही ना करे, या उस एड्रेस पे जब आप पहुंचे तो उस एड्रेस पे कोई मिले ही ना। इस तरह के reports बाजार में बहुत ही कॉमन है, बहुत ही आम है, नॉर्मल है। मेरे ख्याल से 70 से 80% जो reports हैं वो बाजार में जो घूमते हैं, खासकर Gemstones के ऊपर, वो इसी तरह के फेक reports घूमते हैं। जो दूसरे तरह का report होता है वो होता है report ओरिजिनल है लेकिन stone को स्विच कर दिया गया है, stone को बदल दिया गया है। आप जब उस report को वेरीफाई करेंगे किसी लैब के वेबसाइट पे तो वेबसाइट पे वेरीफाई भी होगा। उस लैब, उस report के पीछे लैब का नंबर होगा, एड्रेस होगा, आप जाके जांच सकते हैं, लैब भी वहीं पे मिलेगी। लेकिन जो सप्लायर है उसने stone बदल दिया। इसको आप कैसे जांचेंगे? मैंने इस चीज़ के ऊपर पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ है जो मैं आई बटन के ऊपर आपको मिल जाएगा, कैसे GIA REPORT के साथ सिंथेटिक Diamond को बदल दिया जाता है और इंस्क्रिप्शन भी डाल दिया जाता है। ऐसे केसेस बहुत आते हैं, हमारे लैब में भी बहुत सारे आए हुए हैं। GIA REPORT के साथ, GIA REPORT के नंबर के साथ मोजोनाइट के ऊपर report का नंबर इंस्क्राइब्ड भी मिला है। इतने बड़े-बड़े फ्रॉड भी होते हैं। और जो तीसरा तरीका है वो है report ओरिजिनल है, stone भी उसी report का है, लेकिन report के साथ छेड़खानी किया गया है, report में टेम्परिंग किया गया है। अक्सर ये टेम्परिंग Gemstones के report के साथ किया जाता है और रेप्यूटेड लैब के reports के साथ किया जाता है। मैं आपके सामने ये एग्जांपल देता हूं। यह है IGI GTL का report कि ये report लेफ्ट हैंड साइड वाला report लैब ने इशू किया था और इस report को टेम्परिंग करके इशू किया गया है। अगर आप देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड में यहां पर लिखा हुआ है इसमें हीटिंग के सिम्टम नजर आए हैं तो लैब ने हीटिंग लिख दिया है। Indications of heatings are observed. Corundum is generally heated to modify its colour और ट्रांसपेरेंसी। लेकिन बाजार में जो report इशू किया जा रहा है वो report ऐसा है, इंडिकेशंस नो हीटिंग ऑब्जर्व्ड, और नीचे का जो कमेंट है corundum is generally heated to modify its colour and transparency, इसको हटा दिया गया है पूरा पूरी। ऐसे केसेस में स्टोन्स को चेंज नहीं किया गया है, लेकिन report के साथ छेड़खानी किया गया है। सेम ऐसा ही एक case gem testing lab GTL Jaipur के द्वारा, जो कि बहुत फेमस है, जयपुर में बहुत ही ज़्यादा फेमस लेबोरेटरी है, उसके report के साथ भी देखा गया है। ये 2004 की एक report है जिसको जीटीएल जयपुर द्वारा इशू किया गया था। सिंथेटिक रूबी, ये 5.81 कैरेट का एक सिंथेटिक रूबी का report है। इस पे नीचे कंक्लूजन में लिखा भी हुआ है कि रिजल्ट्स कंफर्म्ड सिंथेटिक ओरिजिन, लेकिन इस report को टेम्परिंग करके नेचुरल रूबी का report बाजार में इशू किया गया, बाजार में छोड़ा गया। नीचे कंक्लूजन में लिखा है रिजल्ट कंफर्म नेचुरल ओरिजिन। तो इस तरह के टेम्पर्ड reports बहुत ही ज़्यादा बाजार में घूमते हैं। एक जागरूक ग्राहक को ज़रूरत है कि वो जांच ले पहले, कभी भी कोई भी report आए हाथ में तो पहले एक बार जांच ले कि report ओरिजिनल है या नहीं है। अब सवाल यह है कि आप इसको कैसे समझेंगे कि report ओरिजिनल है या नहीं है। इसका कोई और दूसरा तरीका नहीं है इसके अलावा कि आप खुद उस लैब से बात करें जिस लैब का report इशू किया गया है, और हो सके तो आप खुद ही stone को ले जाइए लैब के पास, उसको एक बार रीसर्टिफाई कराइए, वेरीफाई कराइए। आज के डेट में ज़्यादातर जो लैब्स के reports होते हैं Gemstones के ऊपर खासकर, उसमें ट्रीटमेंट मेंशन ही नहीं होता है। रूबी जो ग्लास फिल्ड रूबी होता है जिसकी कीमत बहुत ही सस्ती होती है, बाजार में पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये में आ जाता है पर कैरेट, वो रूबी अगर ट्रीटेड नहीं हो तो वो दस हज़ार रुपये में भी शायद ना आए, और दोनों का report सेम तरह का दिखने में होता है। आप एक report को देख के समझ ही नहीं सकते कि ये नेचुरल रूबी अनहीटेड अनट्रीटेड है या नेचुरल रूबी ट्रीटेड हीटेड है। इतना ज़्यादा फेक बाजार में चलता है। तो ग्राहक को चाहिए कि वो report को एक बार रीसर्टिफाई ज़रूर कराएं। इसमें एक बात मैं क्या देना चाहता हूं, हम ओरिजिनल report सिर्फ उसी को कहते हैं जो report किसी ऑथेंटिक सोर्स से हो, चाहे वो थर्ड पार्टी सोर्स से हो, चाहे वो ज्वेलर खुद दे रहे हो। अगर कोई ज्वेलर अपने ही नाम से आपको एक report दे रहे हैं तो उसे हम फेक नहीं कहेंगे। जैसे कि तनिष्क, तनिष्क किसी थर्ड पार्टी लैब की report नहीं देती, तनिष्क अपने ही नाम से report देती है, अपने ही एक गारंटी कार्ड के तौर पे ग्राहक को देती है, तो उसको हम फेक नहीं कह सकते। लेकिन अगर कोई ऐसा कोई report दे, किसी लैब का report दे जिस लैब का अता पता ही ना हो, तो उसे हम ज़रूर फेक में डालेंगे।